अगर आपके पास टू वीला, फ्रिज और वाशिंग मशीन है तो आपको सरकारी कल्यान योजनाओं के लाब से वंचित किया जा सकता है सामाजिक और आर्थिक सर्वेक्षन को लागू करने के लिए बनी बिबेग देवराय कमिटी ने ये सिफारिश की है केंदर सरकार जल्दी शहरों में सरकारी कल्यान कारी योजनाओं का लाब लेने के लिए नए प्रावधान ला सकती है समाजिक और आर्थिक सर्वेक्षन को लागू करने के लिए बनी बिबेग देवराय कमिटी ने सरकार को कई सिफारिशे भेजी हैं जिनमें कार, चार कमरों का माकान और एसी में से कोई भी एक चीज होने पर आपको सरकारी योजनाओं के लाब से अलग किया जा सकता है इन सिफारिशों के मताबिक ऐसे लोग जिनके पास वाशिंग मशीन, टू विलर और फ्रिच तीनों है उनको भी सरकारी कलियान योजनाओं का कोई फायदा नहीं मिलना चाहिए कमिटी ने ये भी सुझाव दिया है कि परिवारों के घर, पेशा और समाजिक स्तिती को आधार मान कर उनको इस लिस्ट में लाया जाएगा अगर इनसी फारिशों पर अमल किया गया, तो शहरी शेत्र में रहने वाला एक बड़ा जरूरत मंतब का सरकारी कलियान योजनाओं के दायरे से बाहर हो जाएगा वेरो रिपोर्ट, गो न्यूज